Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ एक इंस्टेंट kheer की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इंस्टेंट इसलिए क्योंकि इसमें हम मिल्क मेड या कंडेंस्ड मिल्क यूज़ कर रहे हैं, जिससे इसे पकाने में आपको सिर्फ 15-20 मिनट्स ही लगेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक litre full cream milk use किया है, half tin condense milk या मिल्क मेड यूज़ किया है और एक handfull या एक मुट्ठी चावल यूज़ किए हैं। इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अगर आप एक लीटर मिल्क ले रहे हैं तो एक handfull या एक मुट्ठी चावल इसके लिए इनफ होंगे। तो हमें पाँच मिनट चावल सोक करने के बाद उसे दो से तीन मिनट के लिए थोड़े से घी में फ्राई करना है। अब इस चावल को एक लीटर दूध में डाल के मीडियम फ्लेम पे तब तक पकाइए जब तक चावल पूरी तरह पक नहीं जाते। अब इसमें हाफ टिन कंडेंस मिल्क मिलाकर पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। अब गैस बंद करने के बाद इसमें हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल दीजिए और जो भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें उसे थोड़े से घी में रोस्ट करके डालें। रोस्ट करने से ड्राई फ्रूट्स का क्रंच बना रहता है। और ये देखिए हमारी kheer बनके तैयार है। Thanks for watching. Subscribe कीजिए मेरे चैनल को to get best home remedies and food recipe.